हे गाइस, हेलो, हाय, सत श्री अकाल, नमस्ते। I hope आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। आप सबका हमारे YouTube channel four in one में welcome है। और मेरा सुबह का सब काम हो चुका है, अभी हो रहा है शाम, मतलब बाहर थोड़ा सा हल्का हल्का ठंडी हो रहा है। और आज मैं बनाने वाली हूँ पालक के पकौड़े। अभी राम का भी फोन आया था, वो भी अभी ऑफिस से आने वाले हैं, इतने वो आएंगे, पकौड़े बना के मैं रेडी करूँगी। मैंने कुछ तैयारी करके रखी है, आइए मैं आपको दिखा देती हूँ।
ये मैंने यहाँ पे तैयारी करके रखी है। मैंने पालक को लिया हुआ है, मैंने इसको वॉश कर लिया है और यहाँ पे मैंने हरा धनिया, मिर्ची और कुछ पुदीना ले लिया है। मैं चटनी बनाऊंगी इसका। और मैंने यहाँ पे गार्लिक, ग्रीन चिल्ली और जिंजर इन सबको भी मैंने रेडी करके रखा है। और आइए फटाफट से पालक के पकौड़े बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने गार्लिक को फाइन चॉप कर लिया है, जिंजर को भी हमें फाइन चॉप करना है, इससे पकौड़े के अंदर बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और मैंने एक ग्रीन चिल्ली लिया हुआ, बड़ा वाला ही, ज़्यादा स्पाइसी नहीं है, मैं इसको भी फाइन चॉप कर लूँगी। आप चाहो तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी इसमें ऐड कर सकते हो पकौड़ों में, उससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और मैंने पालक वॉश कर लिया था, मैं इसको मोटा मोटा कट कर लूँगी। ये हमको फाइन चॉप नहीं करना है, हल्का सा मोटा ही रखना है ये हमको। इसको भी मैं कट कर लूँगी। और ये पकौड़े बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं, आप ज़रूर से बनाइएगा और खाइएगा। और चाय के साथ तो स्पेशली बहुत ही टेस्टी लगते हैं। पालक मैंने रेडी कर लिया है और मैंने यहाँ पे हरा चटनी बना के रेडी कर लिया है। इसमें मैंने पुदीना ऐड किया है, हरा धनिया, कुछ मिर्ची, थोड़ा सा जिंजर सॉल्ट डाल के मैंने पीस लिया। हमारा चटनी रेडी हो गया पकौड़ों के लिए। मैंने पालक को बड़े बर्तन में लिया हुआ, देखिए मोटा मोटा ही मैंने कट किया है इसको। मैं इसके अंदर बेसन ऐड कर दूंगी। मैंने यहाँ पे एक बंच पालक का लिया था, उसके अंदर मैं एक कटोरी बेसन ऐड कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे ये सब कट करके रखा था, ये सब मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। जिंजर, गार्लिक, ग्रीन चिल्ली। और आप इस तरीके से बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। कुछ मसाले इसमें ऐड करेंगे, रेड चिल्ली पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, स्वाद के अनुसार नमक। हल्दी मैंने इसलिए ऐड किया है, बहुत ही अच्छा कलर आएगा हल्दी से और हमारी हेल्थ के लिए भी हल्दी अच्छा रहता है। लुक एट this, कितना अच्छा लग रहा है ना। अभी हमें मिक्स कर लेना है।
हाथों से पहले हम इसको इस तरीके से बेसन को पालक के अंदर इस तरीके से मैश कर लेंगे, मिला लेंगे। पानी हमें अभी ऐड नहीं करना है, पानी बाद में थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। इसमें थोड़ा ही पानी जाएगा क्योंकि पालक में भी अपना पानी रहता है। देखिए मैंने थोड़ा ही पानी ऐड किया है और हम इसको थोड़ा दबाते हुए इस तरीके से आटे के जैसे हमको ये डो लगा के रेडी कर लेना है। लुक एट this, ये बन के इस तरीके से रेडी हो जाएगा। आप इस तरीके से बनाइएगा, बिलीव मी बहुत ही स्वादिष्ट पकौड़े बन के रेडी हुए थे। देखिए यहाँ पे ये मेरा आटा लग के रेडी हो गया है। इस तरीके का हमें चाहिए, रेडी हो गया। अभी मैंने एक कढ़ाई रखा, उसमें ऑयल हाई फ्लेम पे हमको गरम कर लेना है और एक एक करके अपना पकौड़ा इसमें ऐड कीजिए। पहले ऑयल को अच्छे से गरम करना, पकौड़े डालते समय गैस को स्लो कर देना है। लो फ्लेम पे ही हमको इनको कुक करना है। और ये बहुत ही Easy है, सिंपल है, आप मिनटों में बना सकते हो इनको और खा सकते हो चाय के साथ, हरी चटनी के साथ। ठंडी में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं, तो आप ज़रूर से बनाइएगा अपनी फैमिली के लिए। बिलीव मी आपकी फैमिली में सबको पसंद आएंगे। बच्चे भी इस तरीके का खाना पसंद करते हैं, कभी-कभी चलता है तो बहुत ही स्वादिष्ट थे ये। आप ज़रूर से बनाइएगा। मैं स्लो गैस पे इनको पलटते हुए तीन चार मिनट के लिए सेक लूँगी। लुक एट this, कितना अच्छा कलर आया है ना, मिनटों में बन जाते हैं इस तरीके से। हमको सेक लेना है, स्लो गैस पे ही पकाना। क्रंची पकौड़े बनके ये रेडी हुए थे। देखिए मैं इनको निकाल के साइड कर लूँगी, बन के रेडी हो गए हैं। मैंने एक टिश्यू के ऊपर इनको निकाल लिया है, थोड़ा बहुत ऑयल है वो सब निकल जाएगा इसलिए। देखिए एक बंच हो गया रेडी, दूसरा बंच मैं अभी इसमें ऐड कर दूंगी। इस तरीके से सारे पकौड़े बना के मैंने रेडी कर लिए हैं। अभी हम इनको करेंगे सर्व। स्लो गैस में ही पकाइएगा। क्रंची पकौड़े बने थे ये, बहुत ही स्वादिष्ट। अभी हम इनको सर्व करेंगे। मैं प्लेट लिया है मैंने एक, मैं उसके अंदर इनको सर्व कर दूंगी। मैंने हरी चटनी के साथ इनको सर्व किया है। और राम आए थे थोड़ा लेट, हम लोगों ने पहले ही खा लिया था, उनके लिए मैंने अलग से रखा हुआ था। मैंने उनको चाय के साथ दिया था, उन्होंने चाय के साथ खाए थे, उनको भी बहुत ही स्वादिष्ट लगे थे ये पकौड़े। ये देखिए मैंने इनको सर्व कर दिया। लुक एट this, कितना अच्छा लग रहा है ना।
तो आप ज़रूर से बनाइएगा। देखिए क्रंची पकौड़े हमारे बन के रेडी हुए हैं। गरम गरम चटनी में डिप करके खाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बने थे। आपका भी मन हो रहा है ना खाने का, तो आप जल्दी से जाइए अपनी किचन में और फटाक से बना लीजिए। और ये मैंने राम के लिए सर्व किए थे, थोड़ा वो लेट आए थे, गरम गरम चाय के साथ मैंने उनको दिए तो उनको भी बहुत ही स्वादिष्ट लगे थे। आप चाहो इन्हें चाय के साथ खा सकते हो, चटनी के साथ खा सकते हो।
आज के पकौड़े बहुत ही स्वादिष्ट बने थे, बहुत ही टेस्टी बने थे। आप ज़रूर से बनाइएगा और हरी चटनी के साथ खाइएगा। ऐसी हल्की हल्की ठंडी में बहुत ही अच्छे लगते हैं और चाय के साथ तो स्पेशली मतलब गरम गरम चाय और पकौड़े बहुत ही स्वादिष्ट थे। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.